हरे कृष्णा, मैं नवनीत व्यास एस्ट्रो चैनल में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूं। देखिए, आज हम D10 chart dashamsha के बारे में बात करेंगे और मैं आपको आज डिटेल में समझाऊंगा वो पांच स्टेप्स जिनसे आप ये पता लगा सकते हैं कि आपका रियल पर्पस क्या है इस इस जन्म के अंदर when it comes to your profession, right. तो ये एक बहुत बहुत मज़ेदार वीडियो होने वाली है और जब ये जो पांच स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा, आप अपने हॉरोस्कोप पे, अपने लगन और D10 पे अप्लाई करेंगे तो आपको उसमें 100% सिमिलैरिटीज़ और उनके जो रिजल्ट्स हैं वो सामने नज़र आ जाएंगे। इस बात की मेरी गारंटी है। एंड तक वीडियो को देखिएगा। देखिए, हम जब अपने करियर के बारे में बात करते हैं, you know, आज की डेट में मॉडर्न ईरा के अंदर you know हम आ, अपने करियर को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। पहले ऐसे नहीं होता था। पहले क्या था, अगर आप you know सुनियारे के बच्चे हैं तो सुनियारा, डॉक्टर का बच्चा doctor. Now things have changed, you know things have completely changed. आज की डेट में जब तक आप माइक्रोस्कोपिक एनालिसिस एक चीज़ का नहीं कर लेंगे, आप कलयुग में अपना real purpose of existence and real purpose you know of your working in a particular you know profession आप नहीं समझ पाएंगे। देखिए, लगन चार्ट से हमें ये तो पता लग जाता है कि आप किस तरह का प्रोफेशन करते हो सकते हैं, right. For an example, tenth house, tenth lord, इन सबको हम देखते हैं। हम seventh house daily wages, sixth house your daily routine, fifth house your creativity, right. इन सब चीज़ों को हम कॉम्बिनेशन बनाकर हम ये तो कह सकते हैं कि आप ये कर रहे हो सकते हैं, राइट, बिल्कुल हम कह सकते हैं। लेकिन जो माइक्रोस्कोपिक एनालिसिस है वो हमें D10 chart से मिलता है। D10 chart आपको बताता है कि अगर आप सीए हैं, अगर आप डॉक्टर हैं, अगर आप एक एजुकेशन इंस्टीट्यूट चला रहे हैं, अगर आप जॉब कर रहे हैं, तो आपको पैसा कहाँ से आ रहा है, आपकी क्लाइंटेज कहाँ पर है, आपकी सक्सेस कहाँ पर है, राइट, आपकी आत्मा कहाँ पर है। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप लाइफ में ब्रेड एंड बटर के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए आप एक काम कर रहे होते हैं, लेकिन आपकी आत्मा वहाँ नहीं होती है। मुझे बहुत से मेरे जो क्लाइंट्स हैं, फॉलोअर्स हैं, मुझे कहते हैं, Navneet sir, you know I am working as an engineer but my soul is in music, right. तो एक कॉन्सेप्ट होता है भृगु बिंदु का, which is mid point between moon and Rahu, which tells you the purpose. लेकिन उस पर्पस का भी जो माइक्रोस्कोपिक एनालिसिस है वो D10 chart है, दशांशा।
राइट। तो दशांशा के पाँच स्टेप्स हैं जो मैं आपको आज समझाऊँगा और इसके बाद आपको कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। That is my guarantee to you, right, on this topic, right. तो सबसे पहले आपने सबसे पहली चीज़, स्टेप नंबर वन, आपने ये देखना है कि आपका लगन चार्ट और दशांशा, ये दो चार्ट्स हैं, आमने सामने रखें और आप उसमें ये जाकर देखें कि उनके जो लगन हैं दोनों चार्ट्स के, लगन चार्ट और दशांशा चार्ट के जो लगन लॉर्ड हैं, वो जो साइंस हैं वो ऑड है कि इवन है। I repeat, आपने साइंस चेक करने हैं डी वन चार्ट जो आपका नेटल चार्ट है और डी टेन चार्ट जो आपका दशांशा है। सपोज कीजिए कि अगर आपकी kundali के अंदर लगन चार्ट जो है वो ऑड है, साइन ऑड है, जैसे ए, ऑड साइन कौन से है, एक नंबर, तीन नंबर, पाँच नंबर, सात नंबर, है ना, <clears throat> ग्यारह नंबर, ये सारे ऑड हैं। यहाँ पर एक लिखा है बिल्कुल सेंटर में इन that chart. और you know आपका जो डी टेन है, राइट, वहाँ पर जो लगन लॉर्ड है डी टेन चार्ट का वो इवन है, two, four, six, eight, ten, twelve. तो अगर ऐसा है तो आपको जीवन में एक ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है। मैं पहले आपको इवन और ऑड लगन के बारे में समझा दूं। It is only, you know, this this formula is only applicable to your work, आपके काम को लेकर है। जो इवन नंबर है, it's all about giving, giving, giving and giving, and जो ऑड है it's all about taking, taking, taking and taking. You know, that means when you have even lagna, right, even लगन अगर आपका है लगन चार्ट में दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, आठ नंबर, दस नंबर, बारह नंबर, तो आपकी जो हैबिट होगी वो हमेशा गिविंग की होगी। You will not think about your profits, you will just give services and best of the best services, reducing your profit also. और अगर आपका ऑड है तो then it's not about giving, it's about taking. You know, pure business person, let's see कितना प्रॉफिट है, कितना प्रॉफिट आएगा, कैसे हम करेंगे। अब इन फॉर्मूला को आपने फॉर्मूलाज को लगन और उस पर अप्लाई करना है। अगर लगन में <clears throat> आपका ऑड साइन आ गया, मीन्स आपने अपने करियर की शुरुआत की सेल्फिशनेस से, you know let's see कितना प्रॉफिट आएगा, कितना पैसा कमाएँगे, बट आपका दशांश में इवन साइन है, राइट, तो आप क्या होगा, धीरे धीरे with passage of time you will transform into a businessman who is now more into giving, because जो इवन साइंस हैं वो गिविंग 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 है और जो ऑड साइंस हैं वो टेकिंग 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 है। Only when you are discussing dashamsha. ये प्रिंसिपल आप नॉर्मल चार्ट में अप्लाई नहीं करेंगे, this is only when you read dashamsha, right? That transformation is seen from there.
कितना कितना एक एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है। और अगर आपको लगता है कि आप अपने लाइफ में कहीं सक्सेसफुल नहीं हो रहे हैं तो that means आपको एक ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है। फॉर एन एग्जाम्पल, आपने अपना करियर शुरुआत की लगन चार्ट से, ऑड असेंडेंट से, ऑड नंबर का ऑड साइन था उसमें वन थ्री फाइव सेवन, राइट। अब आप स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छे थे, राइट, आप बहुत प्रोफेशनल थे, लेकिन आगे जाके you more into giving. इसका रिवर्स करते हैं, अगर लगन में इनिशियली आपकी kundali के अंदर it is an even sign, तो इवन साइन क्या है? You know, you making losses and giving everything away, not thinking professionally. और डी टेन में ऑड है, that means D ten आपसे क्या मांग रहा है? आपसे डी टेन मांग रहा है कि get professional, be professional, change yourself into little bit of profit making, only then you will be successful, right? This is a transition required. और अगर आपका दशांशा के अंदर इवन साइन है, that means you are too selfish at this point of time, now you should transit to giving something, right? आपको देना चाहिए किसी को, because आप पैसा तो कमा रहे हो लेकिन वो प्रॉफिटिविटी ज़्यादा माइंड में रखने के कारण आप सर्विसेज अच्छी नहीं दे रहे हो। आपका दशांशा कह रहा है it's a even sign कि आप please start you know giving services, give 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 give, then nature will give you. Now both are odd signs, मान लीजिए दोनों ऑड है, that means you know आपका लगन चार्ट में भी it's about taking taking and here also it is about taking taking, right? Then you have to become very very professional. और आपको अगर ऐसे बंदे का चार्ट नज़र आता है तो आपको ये भी समझ आ जाएगा कि he will only give you you know that much which is like उसने जो कैलकुलेट किया हुआ है कि इतनी सर्विसेज देनी है इतने पैसे में तो उतनी ही देनी है। Very professional to the point. When it is both are even, तो that means कि आप शुरुआत से ही ऐसे थे और यहाँ से भी ऐसे ही थे। You know that means these people are very good in jobs because they're all the time giving and giving and then they are very happy with whatever they're getting. If they are not happy, वो खुश नहीं है कि उनको क्या मिल रहा है, तो then we go to step number two. What is that step number two? Step number two ये है कि आप अपनी डी टेन चार्ट के अंदर जो आपका लगन का आत्माकारक ग्रह है, आत्माकारक is a planet with the highest degree, जिसकी सबसे ज़्यादा डिग्री है, उसको चेक करें कि वो आपका डी टेन में कहाँ पे पड़ा है। That means आपकी आत्मा, आपकी सोल, आपका मैक्सिमम karma सेटलमेंट वो आत्मा कारक है। Maximum karma settlement, I repeat this, क्योंकि जो प्लैनेट की डिग्री सबसे ज़्यादा होती है उसका सबसे ज़्यादा karma सेटलमेंट होता है। वो आप देखें डी टेन में कहाँ है। जैसे मैं अपना बताता हूँ, मेरा आत्मा कारक ग्रह एट्थ हाउस में है, Eighth house is occult sciences, hidden knowledge, astrology, Jyotish. तो एट्थ हाउस में कहाँ पर? डी टेन के अंदर। सो, मेरा, आप लोग कहते हैं छः आठ बारह में बैठ गया जी हमारा आत्मा कारक खराब हो गया। नो, that आत्मा कारक in the eighth house has given me occult science, knowledge, Vidya, Jyotish. देखिए कितनी एक अमेजिंग बात है। और उसके बाद एक सेकंड हाईएस्ट डिग्री का प्लैनेट होता है आत्मा कारक, which signifies money. It works like a minister, वो मिनिस्टर की तरह काम करता है। और आत्म कारक को अमत्य कारका, जो सेकंड हाईएस्ट डिग्री का प्लैनेट है, अमत्य कारका, वो गाइड करता है, राइट। फॉर एग्जाम्पल आत्मा कारक is a king and अमत्य कारका is a minister. सो ये मिनिस्टर जो है आत्मा कारक को कहता है कि ओके हम ये कर सकते हैं, हम ये कर सकते हैं। So next planet you have to check in D ten is the amatya karaka, which is step number three. आपने सबसे पहले इवन और ऑड असेंडेंट चेक किए, फिर आपने आत्मा देखी कि आपकी आत्मा कहाँ बसती है डी टेन के अंदर, फिर आपने अमत्य कारक यानी कि उस आत्मा को गाइड करने वाली जो फोर्स है वो डी टेन में कहाँ पर है, right. That is the step number three. And then amatya karaka is also planet which gives you money. Now there is also a planet called with the lowest degree, right? Lowest degree is the Darakarak planet. Darakarak planet is actually, वैसे तो वो स्पाउस को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन आप ये देखिए जो आपकी स्पाउस होती है वो लक्ष्मी का रूप होती है। इसलिए कहते हैं कि बेटी भी जब पैदा होती तो लक्ष्मी आई, वाइफ घर पे आती, तो इंडियन ट्रेडिशन में उसको कहते हैं कि लक्ष्मी घर पर आ रही है। So that is karaka of luxury also. बात याद रखना, अमत्य कारका पैसा देता है, पर कई लोग पैसा होते हुए भी खर्चते नहीं है। तो आपकी जो लग्जरी है बिजनेस से कब और कैसे कहाँ से आएगी वो आपका दारा कारक प्लैनेट बताएगा। The planet with the smallest, सबसे छोटी डिग्री इन your chart. अब बहुत लोग कहते हैं सर rahu ketu आत्मा कारक अमत्य कारक होते हैं, अगर वो सेम उनका होता है डिग्री तो वो कौन सा हुआ आत्मा कारक अमत्य कारक या कौन सा हुआ दारा कारक? तो उनके साइन का लॉर्ड देखो, क्योंकि rahu और ketu साइन तो अलग अलग साइंस में बैठे होंगे ना, उन साइन का लॉर्ड देखो जिसकी डिग्री हाईएस्ट या लोएस्ट है वो उसको वो अमत्य कारक बनेगा। So that is how you calculate Rahu and Ketu also, ठीक है। तो अब आपने चौथे स्टेप में दारा कारक प्लैनेट देखा और लास्ट स्टेप आपने देखना है कि टेंथ हाउस का जो लॉर्ड है, दसवें घर का स्वामी जो है वो कहाँ पर बैठा है, किसका, डी टेन का, दशांशा का। ये पांच स्टेप आपको किसी का पूरा करियर बता देंगे।
I will repeat five steps again. First is odd and even sign, आत्मा कारक, अमत्य कारक, दारा कारक, इनको देखो और लास्ट में देखो कि टेंथ लॉर्ड कहाँ पर बैठा है। और एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, in the end look at the position of sun and moon also, because आपका जो माइंड है वो कहाँ पर है ये भी पता लगेगा मून की पोजीशन से। प्लस कोई भी राजयोग आप कभी आजमा के देखना, कोई भी राजयोग हमेशा सूर्य से शुरू होता है। कोशिश करके देखना, आपको रिजल्ट पता लग जाएगा कि मैं ये बात में कितनी गहराई है। कोई भी राजयोग निकालो, उसमें देखो कि उसकी में सूर्य की क्या भूमिका है। जो बेस्ट ऑफ the best राजयोग है उसमें सूर्य की भूमिका होती है। और अगर आपकी kundali में आपका आत्मकारक और अमत्यकारक इकट्ठे हैं, राइट, I will repeat, आत्माकारक और अमत्यकारक इकट्ठे एक साथ एक घर में बैठे हैं, it is one of the best rajyogas for profession. आत्माकारक कौन सा? Planet with the highest degree, and अमत्यकारक is the planet with the second highest degree. वो दोनों अगर एक घर में जाके बैठ गए, it is going to give you a best of the best rajyogas in terms of money and profession, क्योंकि आपकी जो किंग प्लैनेट है, karma सेटलमेंट है हाईएस्ट, उसको गाइड करने वाली जो एक फोर्स है वो बिल्कुल साथ में ही बैठी है। तो अगर ये पांच स्टेप आप देखेंगे, बहुत सी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी और 100% सही विश्लेषण आप कर पाएंगे, मार्गदर्शन कर पाएंगे। तो मेरा ये छोटा सा वीडियो था। You can, uh, you know, log on to my website astronavneet dot com, and you can also take consultations. You know, you can book consultations from my website. There's number also which is displayed, right? And आप बहुत प्यार मुझे दे रहे हैं और बहुत आशीर्वाद मुझे दे रहे हैं, और मैं भी आप सबको अपनी दुआओं में याद रखता हूँ। हरे कृष्णा।